तो आप लोगों का पैसा डबल करने के लिए एक और धमाकेदार कंपनी अपना आईपीओ लेकर आ गई है, जिसका नाम है Ratnaveer Precision Engineering limited. इस कंपनी की शुरुआत हुई थी 2002 में, यानी कि लगभग 21 साल पुरानी ये कंपनी है। तो आइए जानते हैं आखिर ये कंपनी काम क्या करती है। तो ये कंपनी मैन्युफैक्चरिंग करती है stainless steel finished sheet, washer, solar roofing hook, pipes and tubes. ये company automotive, solar power, wind energy, power plant, oil and gas, pharmaceutical, stationery, plumbing, electronics, architecture, buildings, construction, electrical appliances, transportation, kitchen appliances, इस तरह के अलग अलग सेक्टर के लिए ये कंपनी स्टेनलेस स्टील प्रोडक्ट तैयार करती है। तो आप लोगों को कंपनी का काम समझ में आ गया होगा, और जिनको नहीं समझ में आया उनके लिए मैंने फोटो लगा के रखा है, तो फोटो में देखकर आपको समझ में आ गया होगा कि आखिर ये कंपनी क्या मैन्युफैक्चरिंग करती है। तो अब इस कंपनी के फाइनेंशियल्स देख लेते हैं। तो मार्च 2021 में इस कंपनी की टोटल एसेट थी 255 करोड़ रुपए, जो कि मार्च 2023 में बढ़कर हो गई है तीन सौ नवासी करोड़ की। साथ ही इसका 2021 में टोटल रेवेन्यू था तीन सौ चौसठ करोड़ रुपए का, जो कि इस साल 2023 में बढ़कर हो गया है चार सौ इक्यासी करोड़ रुपए का। अगर प्रॉफिट की बात करें तो 2021 में इस कंपनी का टोटल प्रॉफिट था 5 करोड़ का, जो कि इस साल बढ़कर हो गया है 25 करोड़ का, यानी कि प्रॉफिट के अंदर इसने शानदार ग्रोथ दिखाई है। साथ ही इस कंपनी के ऊपर उधारी यानी कि बोरिंग्स की बात करें तो 2021 में इसके ऊपर टोटल उधारी थी 150 करोड़ की, जो कि इस साल बढ़कर हो गई है दो सौ उनतीस करोड़ की। और उसके मुकाबले अगर रिजर्व कैश की बात करें तो इकहत्तर करोड़ रुपए की रिजर्व कैश 2023 में इसके पास है। तो अगर इसके प्रॉफिट और रिजर्व कैश को मिला दे तब भी इसके ऊपर उधारी थोड़ी ज़्यादा है, और जितना इसका प्रॉफिट है उसके मुकाबले देखें तो उधारी बहुत ही ज़्यादा है इस कंपनी के ऊपर। हालांकि कंपनी ने रेवेन्यू और प्रॉफिट के अंदर ग्रोथ दिखाई है, लेकिन जितनी इसके ऊपर उधारी है उसके मुकाबले रेवेन्यू और प्रॉफिट तो कम ही है। कंपनी के पीयर कंपैरिजन की बात करें तो मुख्य रूप से तीन पीयर कंपैरिजन दिख रहे हैं। पहला है एम एम फॉर्जिंग लिमिटेड, दूसरा है मेनन बियरिंग्स लिमिटेड, तीसरा है वीनस पाइप्स एंड ट्यूब्स। तो आईपीओ वाली कंपनी का ईपीएस की बात करें तो इसका ईपीएस है सात का, एमएम का है बावन का, मेनन का है पाँच का और वेनस पाइप्स का है बाईस का। यानी कि अगर मेनन को छोड़ दे तो बाकी कंपनियों से इसका ईपीएस बहुत ही कम है। साथ ही अगर रिटर्न ऑन नेटवर्थ की बात करें तो आईपीओ वाली कंपनी का रिटर्न ऑन नेटवर्थ है उनतीस का, एमएम का है अठारह का, मेनन का है चौबीस का और वेनस का है नौ का। यानी कि रिटर्न ऑन नेटवर्थ में इन सभी कंपनियों से आईपीओ वाली कंपनी बहुत ही आगे है, जो कि एक प्लस पॉइंट हो जाता है आईपीओ के लिए। अगर इसके पीई की बात करें तो आईपीओ वाली कंपनी का पीई निकल के आता है अठारह का, एमएम का है बीस का, मेनन का है तेईस का और वेनस का है उनसठ का। यानी कि बाकी कंपनियों से इसका पीई कम है, यानी कि ये बहुत ही सस्ते वैल्यूएशन पर आईपीओ ला रहे हैं। हालांकि इतना भी सस्ता नहीं है, लेकिन फिर भी लिस्टिंग गेन के लिए बहुत बढ़िया वैल्यूएशन है। साथ ही इसके रिटर्न ऑन नेटवर्थ में भी अच्छी खासी ग्रोथ है। हालांकि इसका ईपीएस कम है, लेकिन क्योंकि इसकी रिटर्न ऑन नेटवर्थ अच्छी है और पीई भी सस्ता है तो इस आईपीओ में हमें अच्छे खासे रिटर्न देखने को मिल सकते हैं। तो बैलेंस शीट तो इतनी कुछ खास नहीं है कंपनी की, जितना इसका रेवेन्यू है उसके हिसाब से बहुत ही कम प्रॉफिट ये कंपनी जनरेट कर रही है। साथ ही कंपनी के ऊपर डेप्ट भी ज़्यादा है।
इस कंपनी की मार्केट कैप है चार सौ पचहत्तर करोड़ की और इसका डेप्ट टू इक्विटी रेशो है दो पॉइंट सत्रह का। डेप्ट टू इक्विटी रेशो देखे तो थोड़ा ज़्यादा ही है इस कंपनी का और आईपीओ से मिले पैसों का इस्तेमाल भी ये कंपनी वर्किंग कैपिटल और जनरल कॉर्पोरेट पर्पज के लिए करने वाली है। कंपनी ने कहीं भी ऐसा नहीं कहा है कि ये कंपनी आईपीओ से मिले पैसे का इस्तेमाल अपना कर्ज चुकाने के लिए करेगी। अगर ये थोड़ा बहुत अपना कर्ज चुका दे तो शायद हमें और ज़्यादा लिस्टिंग गेन मिलते, लेकिन कंपनी आईपीओ से मिले पैसों का इस्तेमाल नॉर्मल कामों के लिए ही करने वाली है। तो अब इस कंपनी की डिटेल्स देख लेते हैं और इसके बाद जानेंगे इस आईपीओ में अप्लाई करना चाहिए कि नहीं। तो आईपीओ का टोटल इशू साइज है एक सौ पैंसठ करोड़ का, जिसमें से फ्रेश इशू है एक सौ पैंतीस करोड़ का और उनतीस करोड़ का ऑफर फॉर सेल है। आईपीओ के शेयर की फेस वैल्यू है दस रुपये पर शेयर। एक लॉट में होंगे वन फिफ्टी शेयर, जिसके लिए आपको लगेंगे चौदह हजार सात सौ रुपये। इस आईपीओ में रिटेल के लिए पैंतीस परसेंट का रिजर्वेशन रखा गया है, थर्टी परसेंट का रिजर्वेशन एंकर इन्वेस्टर के लिए है, क्यूआईबी के लिए बीस परसेंट का रिजर्वेशन है और एचएनआई के लिए पंद्रह परसेंट का। आईपीओ ओपन होगा चार सितंबर को, क्लोज होगा छह सितंबर को, अलॉटमेंट की तारीख है ग्यारह सितंबर और लिस्टिंग होगी चौदह सितंबर को। और जिनको आईपीओ नहीं लगा उनको बारह सितंबर तक अपने पैसे रिफंड मिल जाएंगे। अब जानते हैं इस आईपीओ में अप्लाई करना चाहिए कि नहीं। अगर फाइनेंशियल देखें तो फाइनेंशियल इतनी कुछ खास नहीं है कंपनी के, जितना इसका रेवेन्यू है उसके हिसाब से बहुत ही कम ये प्रॉफिट जनरेट कर रही है। साथ ही कंपनी के ऊपर उधारी यानी कि बोरिंग्स भी ज़्यादा है। कंपनी का डेप्ट टू इक्विटी रेशो भी बहुत ज़्यादा है, लेकिन इस कंपनी के आईपीओ का साइज बहुत ही छोटा है, सिर्फ एक सौ पैंसठ करोड़ रुपए का आईपीओ ये कंपनी ला रही है और वैल्यूएशन भी सस्ती दे रही है, जिसकी वजह से इस आईपीओ में अप्लाई करना चाहिए और अच्छे खासे लिस्टिंग गेन भी इस आईपीओ में मिल सकते हैं। फिलहाल इस आईपीओ का ग्रे मार्केट प्रीमियम चल रहा है पचास परसेंट के आसपास और इसके साथ भी जो इसके पीयर कंपैरिजन है, जिसमें से वेनस पाइप्स है, ये कंपनी ऑलरेडी शेयर मार्केट में लिस्ट है, जो कि कुछ टाइम पहले अपना आईपीओ लाई थी। इसी की तरह एक और कंपनी हरिओम पाइप्स, ये भी अपना आईपीओ लाई थी और इन दोनों कंपनियों ने अच्छे खासे लिस्टिंग गेन दिए, करीबन बीस से तीस परसेंट का लिस्टिंग गेन इन दोनों कंपनियों ने दिया है। हालांकि ये दोनों कंपनियां मुख्य रूप से पाइप इंडस्ट्री में है, यानी कि स्टील के पाइप बनाने की इंडस्ट्री में है। और आईपीओ वाली कंपनी सिर्फ स्टील के पाइप नहीं बल्कि और भी स्टील के प्रोडक्ट बनाती है अलग अलग सेक्टर के हिसाब से। तो लॉन्ग टर्म तो मैं कुछ कह नहीं सकता, लेकिन लिस्टिंग गेन के लिए आपको इस आईपीओ में ज़रूर अप्लाई करना चाहिए। तो आपको जवाब मिल गया होगा कि इस आईपीओ में हमें लिस्टिंग गेन के हिसाब से तो लगाना ही है पैसा, बाकी लॉन्ग टर्म के लिए आप खुद निर्णय लें। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और नोटिफिकेशन बेल को ऑल में सेलेक्ट करके जरूर जाइए। Thank you.